Hare Krishna दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ बहुत ही अच्छे हो आप लोग। मेरे एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस वीडियो में क्या है जो मैंने आपसे बताया कि मैं चर्चा करना चाहता हूँ आपके साथ। ऑलराइट, देखो दोस्तों, लाइफ में आपका कुछ है कुछ नहीं है, या कुछ भी अगर आपको मिले, मतलब आपका एटीट्यूड अहंकार वाला एटीट्यूड नहीं होना चाहिए। ईगो आपके अंदर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि अहंकार जिसके अंदर है उसका नाश अवश्य निश्चित है। दुर्योधन और रावण जैसे लोग नहीं बचे, फिर तो हम तो इंसान हैं, हम तो मनुष्य हैं। वो कितने पावरफुल थे, बट उनको घमंड था अपने पावर का, उनको घमंड था अपने आसपास जो भी उनके पास था उस चीज़ का, जो हमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हम तो एक तुच्छ से मनुष्य हैं, हम किस चीज़ का घमंड कर रहे हैं? हमें तो किसी भी चीज़ का घमंड एक्चुअली में होना नहीं चाहिए, क्योंकि हमारे पास कुछ हमेशा के लिए रहने वाला भी नहीं है। पैसे के लिए आप घमंड कर रहे हो, आपके पास गाड़ी है, आपके पास सुंदर वाइफ है, सुंदर गर्लफ्रेंड है, एक अच्छा घर है, एक अच्छा रूम है, एवरीथिंग, उस चीज़ के लिए घमंड कर रहे हो जो आपके पास रहेगा भी नहीं आफ्टर सम ईयर्स। आप बूढ़े हो जाओगे, आपका शरीर जो सोच रहे हो आपके पास हमेशा रहेगा, नो ब्रो, you are wrong, आपके पास हमेशा नहीं रहेगा। आप किस मसल पे, किस उस भी चीज़ पे अहंकार कर रहे हो जो आपके पास रहेगा भी नहीं। बॉडी बनाओगे कितने साल तक बनाओगे आप? तीस साल, चालीस साल, पचास साल, चलो सौ साल तक बना लिए, उसके बाद क्या होगा? शरीर तो छोड़ना ही होगा आपको। तो मेरे बोलने का ये मीनिंग है कि नेवर बिल्ड और नेवर हैव ईगो, ओके? ईगो बिल्कुल नहीं होना चाहिए अपने अंदर। तो ये सब एक छोटी बात है जो मैंने एक छोटी सी ब्रीफ वीडियो में बताई है आपको, ठीक है। ये छोटी छोटी बातें हैं जो मतलब रोज़ के दिनचर्या में आपको सुनने को मिलती है, देखने को मिलती है कि लोग मतलब रोड से जा रहे हैं, गाली बक रहे हैं, और रोड से मतलब जाके फिर लोग आपको गलत गलत सी बातें बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर अहंकार है, बिकॉज उनके पास बहुत कॉस्टली कार है, उनके पास कॉस्टली बाइक्स हैं, उनके पास कॉस्टली ऐसा सारी चीज़ें हैं जो मतलब शायद आपके पास नहीं है, शायद मेरे पास नहीं है। वो दिखाना चाहते हैं कि I am superior to you, I am superior than you, alright. तो ये चीज़ हमारे लोगों में नहीं होना चाहिए। वैसे एक कलयुग है तो इस कलयुग में बहुत ही कॉमन है अहंकार का होना, ऑलराइट। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है मेरे देशवासियों से कि इस चीज़ को आप अपने लाइफ से प्लीज़ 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 निकाल दो, ठीक है। इस चीज़ को जब आप अपने लाइफ से निकालते हो ना, काम, क्रोध और लोभ, इन तीनों चीज़ को भी जब आप निकालते हो, और अहंकार से जब काम और क्रोध तो अहंकार से बनते हैं, और लोभ तभी होगा जब कि जब आपके अंदर मतलब ज़्यादा पाने का इच्छा रहेगा, काम रहेगा। तो इन सब चीज़ों को जब आप मतलब अपने दिमाग से, दिल से निकाल देते हो, तो आपका लाइफ जो है आप देखोगे कि अच्छे ट्रैक में जा रहा है, और आपको वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो आप एस्पायर कर रहे हो चाहने का। फिर ऐसा नहीं कि सब कुछ मिल जाने के बाद फिर आप सबको चींटी की तरह समझो, सबको मतलब छोटा समझो खुद से, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। खुद को डाउन टू अर्थ रखो, क्योंकि आपसे बेहतर कल कोई और आएगा। अगर आप आज बेहतर हो तो कल से, कल आपसे अच्छा, कल आपसे बेहतर कोई और आएगा।
या आपका बेटा या फिर आपकी बेटी आपसे बेहतर होगी। आप चाहे 98% वाले थे वो 100% वाला आएगा, तो मतलब यू नेवर नो। तो फिर इस किस चीज़ का आपको अहंकार है, किस चीज़ का ईगो है आपको, ऑलराइट। तो ये चीज़ मत पालो, चाहे आपके पास कुछ हो या ना हो, अपने एटीट्यूड में सुधार लाओ। एटीट्यूड में सुधार लाओगे तो सब लोग आपसे अट्रैक्ट होंगे और सब लोग आपको प्यार करेंगे, ऑलराइट। तो एक छोटा सा वीडियो था, मैंने आपको बताया कि मतलब अहंकार नहीं करना चाहिए, और गीता में जो दिया हुआ है कि मतलब ऐसा चीज़ दिया हुआ है गीता में ना कि मतलब आपका दिमाग बुद्धि सब खुल जाता है। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे कि आप पढ़ो bhagavad gita को। bhagavad gita को पढ़ने पे आपका जो है मन बिल्कुल खुल जाता है। आप लोगों को बताना चाहते हो कि यहाँ पर दिया क्या है और ज़िंदगी कैसे जीनी है, और अगर अभी तक आप भ्रमित थे तो आपका दिमाग टोटली खुल जाता है bhagavad gita पढ़ने से। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप प्लीज़ प्लीज़ bhagavad gita को पढ़ो, ऑलराइट। तो थैंक यू सो मच, आपने यहाँ तक वीडियो को देखा। वीडियो इतना ही था, मैंने बहुत शॉर्टली बनाया क्योंकि थोड़ा सा काम भी करना है अभी, तो इसीलिए आपसे जुड़ने के लिए मैंने ये वीडियो दिया है आपको। थैंक यू सो मच, मेरे वीडियो को आपने देखा, बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर लाइक सब्सक्राइब अवश्य करना, मेरे बाकी के videos को भी देखना, प्रीवियस videos को इंस्टाग्राम में अवश्य फॉलो कर लेना मुझे, ऑलराइट। 400 फॉलोअर्स होने वाले हैं, तो thank you so much and have a great life. Hare Krishna.